गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, आज हम लोग पढ़ने चल रहे हैं समस्थानिक या ISOTOPES. तो सबसे पहले हम लोग देखते हैं समस्थानिक क्या होता है और इसके बाद हम लोग इसके बारे में इसका एग्जाम्पल देखते हैं। तो देखिए, समस्थानिक पढ़ने से पहले हम लोगों को अगर क्लियर हो जाए, पिछले लेक्चर में हम लोग देखे थे परमाणु क्रमांक, परमाणु क्रमांक इंग्लिश में इसको कहते हैं एटॉमिक नंबर, एटॉमिक नंबर यानी परमाणु क्रमांक। अगर हम लोग देख सीख लेते हैं परमाणु क्रमांक क्या होता है तो समस्थानिक समझने में थोड़ा सुविधा हो जाती है। तो परमाणु क्रमांक में जानने के लिए हम लोग देखते हैं कि किसी परमाणु में बीच में होता है नाभिक, जिसको न्यूक्लियस कहते हैं, न्यूक्लियस या नाभिक। नाभिक के अंदर प्रोटॉन और न्यूट्रॉन होते हैं और इलेक्ट्रॉन इसके चारों तरफ विभिन्न कक्षाओं में चक्कर लगाते हैं। इलेक्ट्रॉन नाभिक के चारों तरफ विभिन्न कक्षाओं में चक्कर लगाते हैं और <clears throat> नाभिक में प्रोटॉन और न्यूट्रॉन होते हैं। तो प्रोटॉन नाभिक में जितने टोटल प्रोटॉन होते हैं वही उस परमाणु का परमाणु क्रमांक कहलाता है। यानी किसी परमाणु में टोटल प्रोटॉनों की संख्या ही परमाणु क्रमांक कहलाती है। तो परमाणु क्रमांक तो हम लोग क्लियर कर चुके थे पिछ-, पिछले ही लेक्चर में, लेकिन फिर भी हम एक बार याद दिला दे रहे हैं कि किसी परमाणु के नाभिक में टोटल प्रोटॉनों की जो कुल संख्या होती है वही उसका परमाणु क्रमांक कहलाती है। और एक शब्द और आएगा, द्रव्यमान संख्या, द्रव्यमान संख्या जिसको इंग्लिश में कहते हैं mass number, mass number, mass number या द्रव्यमान संख्या क्या होता है? तो किसी परमाणु के नाभिक में जो प्रोटॉन और न्यूट्रॉन की संख्या का योग होता है वही द्रव्यमान संख्या होता है। यानी प्रोटॉन प्लस न्यूट्रॉन अगर हम टोटल ऐड कर लेंगे तो उसी को द्रव्यमान संख्या कहलाता है, जिसको हम लोग द्रव्यमान संख्या को कैपिटल ए से डिनोट करते हैं। और परमाणु क्रमांक होता है, परमाणु क्रमांक को हम लोग जेड से डिनोट करते हैं, जेड बराबर पी। यानी किसी परमाणु में जितने प्रोटॉन होते हैं नाभिक के अंदर वही उसका परमाणु क्रमांक होता है। तो परमाणु क्रमांक तो सिर्फ प्रोटॉनों की संख्या होती है और प्रोटॉनों और न्यूट्रॉनों की संख्या को जोड़ लेते हैं तो वह जो है द्रव्यमान संख्या कहलाता है या मास नंबर कहलाता है। तो अब हम लोग क्लियर कर चुके कि परमाणु क्रमांक क्या होता है और द्रव्यमान संख्या। परमाणु क्रमांक मतलब किसी परमाणु के नाभिक में सिर्फ प्रोटॉनों की संख्या और द्रव्यमान संख्या का मतलब प्रोटॉनों और न्यूट्रॉनों की संख्या का योग द्रव्यमान संख्या कहलाता है। अब देखिए, अब हम लोग बात करते हैं समस्थानिक पर। अब तो देख लिए कि परमाणु क्रमांक क्या होता है और द्रव्यमान संख्या क्या होता है। तो परमाणु क्रमांक द्रव्यमान संख्या हम लोग क्लियर कर लिए। तो अब हम लोग देखते हैं समस्थानिक या ISOTOPES किसे कहते हैं। तो समान परमाणु क्रमांक परंतु भिन्न भिन्न द्रव्यमान संख्याओं के परमाणुओं को समस्थानिक कहा जाता है। तो समस्थानिकों में क्या होता है कि परमाणु क्रमांक समान होता है परंतु द्रव्यमान संख्या जो होती है वो अलग-अलग होती है। जैसे एग्जाम्पल के तौर पर हम लोग लेते हैं हाइड्रोजन के समस्थानिक के बारे में। हाइड्रोजन, हाइड्रोजन में देखते हैं तो हाइड्रोजन के तीन समस्थानिक होते हैं, one H one, one H two, one H three. अब इसको जो है हाइड्रोजन वन भी कहा जाता है, हाइड्रोजन वन, क्योंकि इसका परमाणु द्रव्यमान संख्या एक है, इसीलिए इसको हाइड्रोजन वन कहा जाता है। और इसको जो है हाइड्रोजन, हाइड्रोजन टू भी कहा जाता है और इसे जो है हाइड्रोजन थ्री भी कहते हैं। यानी इसका परमा द्रव्यमान संख्या एक है तो इसको हाइड्रोजन वन कहा गया, इसकी द्रव्यमान संख्या दो है तो हाइड्रोजन टू, और इसके हाइड्रोजन द्रव्यमान संख्या तीन है तो हाइड्रोजन तीन कहा गया। अब वन एच वन को, इसको हाइड्रोजन वन को प्रोटियम भी कहा जाता है, प्रोटियम भी कहा जाता है। हाइड्रोजन वन को क्या कहा जाता है? प्रोटियम भी कहा जाता है। हाइड्रोजन टू को ड्यूटीरियम भी कहा जाता है, ड्यूटीरियम भी कहा जाता है। और हाइड्रोजन थ्री को ट्राइटियम भी कहा जाता है, ट्राइटियम, ट्राइटियम भी कहा जाता है। यानी हाइड्रोजन वन को प्रोटियम भी कहा जाता है, हाइड्रोजन टू को ड्यूटीरियम भी कहा जाता है, हाइड्रोजन थ्री को ट्राइटियम भी कहा जाता है। अब ड्यूटीरियम को हम लोग डी से प्रदर्शित करते हैं और ट्राइटियम को टी से भी दर्शाया जाता है। यानी हाइड्रोजन के जो तीन समस्थानिक हैं, प्रोटियम, ड्यूटीरियम और ट्राइटियम, इसमें तीनों के परमाणु क्रमांक देखिए, ये है परमाणु क्रमांक, ये है परमाणु क्रमांक, परमाणु क्रमांक जिसको हम लोग इंग्लिश में एटॉमिक नंबर कहते हैं, एटॉमिक नंबर, एटॉमिक नंबर। और ये है द्रव्यमान संख्या, ये है द्रव्यमान संख्या, इसको हम लोग द्रव्यमान संख्या या इंग्लिश में मास नंबर, मास नंबर कहते हैं। तो देखिए इन तीनों में क्या है कि परमाणु क्रमांक तीनों के यानी एटॉमिक नंबर सेम है, लेकिन मास नंबर तीनों के अलग-अलग हैं। तो परिभाषा क्या है, समान परमाणु क्रमांक परंतु भिन्न भिन्न द्रव्यमान संख्याओं के परमाणुओं को समस्थानिक कहते हैं। तो यहाँ देखिए कंडीशन, समान परमाणु क्रमांक है और द्रव्यमान संख्याएं क्या है, अलग-अलग हैं, इसका मतलब ये समस्थानिक है। तो समस्थानिक में हाइड्रोजन का वन एच वन जिसका परमाणु क्रमांक एक, द्रव्यमान संख्या एक होगा, उसको प्रोटियम या हाइड्रोजन वन कहते हैं। दूसरा समस्थानिक है जिसका परमाणु क्रमांक एक और द्रव्यमान संख्या दो है, उसको ड्यूटेरियम या डी कहते हैं, या हाइड्रोजन दो भी इसको कहा जाता है। और तीसरा जो हाइड्रोजन का समस्थानिक है जिसको हम लोग वन एच थ्री कहते हैं, इसको हाइड्रोजन थ्री या ट्राइटियम या इसको टी से दर्शाया जाता है। तो ये हो गया हाइड्रोजन के समस्थानिकों के बारे में। अब इसी तरह हम लोग देखते हैं कि दूसरे तत्व के समस्थानिक के बारे में। तो ये तो हो गया हाइड्रोजन के समस्थानिक जिनको प्रोटियम, ड्यूटेरियम और ट्राइटियम के नाम से जाना जाता है। अब देखिए इसी प्रकार हम लोग कार्बन के समस्थानिक देखते हैं। कार्बन के, कार्बन के, कार्बन के समस्थानिक, कार्बन के समस्थानिक, कार्बन के समस्थानिक में छः बारह, छः बारह, छः तेरह और छः चौदह। कार्बन के भी तीन समस्थानिक होते हैं, एक द्रव्यमान संख्या बारह और तेरह और चौदह वाला, इसको कहते हैं कार्बन बारह, इसको कहते हैं कार्बन ट्वेल्व, कार्बन बारह, इसको कहते हैं कार्बन तेरह और इसको कहते हैं कार्बन चौदह। अब ये तीनों कार्बन के ही समस्थानिक हैं, तो इसमें भी सब <clears throat> देखते हैं कि इनका भी परमाणु क्रमांक क्या है, समान है, और द्रव्यमान संख्याएं क्या हैं, भिन्न भिन्न है। ये हो गया परमाणु क्रमांक और ये हो गया द्रव्यमान संख्या। तो हमने देख परिभाषा में पहले ही लिख रखा है कि समान परमाणु क्रमांक परंतु भिन्न भिन्न द्रव्यमान संख्याओं वाले परमाणुओं को समस्थानिक कहते हैं। तो देखिए तीनों के परमाणु क्रमांक समान हैं और द्रव्यमान संख्याएं तीनों की क्या हैं, भिन्न भिन्न हैं, तो ये समस्थानिक हो गए। अब इसी तरह से हम लोग देखते हैं ये तो हम लोग देखें कार्बन के समस्थानिकों के बारे में और हाइड्रोजन के समस्थानिकों के बारे में। इसी तरह कुछ और तत्वों के समस्थानिकों के बारे में देखते हैं। और तत्वों के तो हम देखते हैं क्लोरीन के समस्थानिक, यानी क्लोरीन के समस्थानिक। क्लोरीन के समस्थानिक के बारे में तो क्लोरीन का समस्थानिक क्लोरीन परमाणु क्रमांक सत्रह होता है और द्रव्यमान संख्या पैंतीस एक समस्थानिक होता है और क्लोरीन परमाणु क्रमांक सत्रह और द्रव्यमान संख्या सैंतीस यह दूसरा समस्थानिक होता है। अब यहाँ क्लोरीन के भी दो समस्थान, क्लोरीन के दो समस्थानिक हैं, इसको कहते हैं क्लोरीन पैंतीस, इसका नाम है क्लोरीन पैंतीस और इसका नाम है क्लोरीन सैंतीस, क्योंकि द्रव्यमान संख्या के ही आधार पर लिखा जाता है तो इसका द्रव्यमान संख्या जो है पैंतीस है, तो ये हो गया क्लोरीन पैंतीस और इसका द्रव्यमान संख्या सैंतीस है, इसीलिए क्लोरीन सैंतीस इसको कहते हैं। तो ये रहे क्लोरीन के समस्थानिकों के बारे में। तो अब ये जो है हम लोग क्लियर कर लिए कि समान परमाणु क्रमांक हो, परमाणु क्रमांक समान हो और द्रव्यमान संख्याएं अगर अलग-अलग हैं तो ऐसे परमाणुओं को हम लोग समस्थानिक के नाम से जाना जानते हैं। अब देखिए इसी तरह से हम लोग ऑक्सीजन के समस्थानिकों के बारे में देखते हैं। ऑक्सीजन के समस्थानिकों के बारे में, ऑक्सीजन के समस्थानिकों के बारे में। अब ऑक्सीजन के समस्थानिक देखते हैं तो ऑक्सीजन के समस्थानिक जो है ऑक्सीजन आठ सोलह, द्रव्यमान संख्या सोलह और ऑक्सीजन आठ द्रव्यमान संख्या सत्रह, ऑक्सीजन आठ द्रव्यमान संख्या अट्ठारह। ये ऑक्सीजन के तीन समस्थानिक होते हैं। परमाणु क्रमांक तीनों के देखिए समान है, आठ आठ आठ, और द्रव्यमान संख्या यानी मास नंबर तीनों के क्या हैं, अलग अलग हैं। इसका द्रव्यमान संख्या सोलह, इसका सत्रह और इसका अट्ठारह होता है। इसको कहते हैं ऑक्सीजन, ऑक्सीजन सोलह, इसको कहते हैं ऑक्सीजन सत्रह और इसको कहते हैं ऑक्सीजन अट्ठारह। अब देखिए ऑक्सीजन इसी तरह से ऑक्सीजन के भी समस्थानिक हो गए। तो ऑक्सीजन के समस्थानिक में क्या है कि ऑक्सीजन 16 है, ऑक्सीजन 17 है और ऑक्सीजन 18 है। द्रव्यमान संख्या के आधार पर ये लिखा जाता है। ऑक्सीजन है द्रव्यमान संख्या 16 है, ऑक्सीजन है द्रव्यमान संख्या 17 है, ऑक्सीजन है द्रव्यमान संख्या 18 है। तो अब जो है हम लोग क्लियर एकदम कर चुके हैं कि समस्थानिक क्या होते हैं। समस्थानिक जो होते हैं, समस्थानिकों में क्या है, परमाणु क्रमांक जो होता है यानी एटॉमिक नंबर जो होता है वो सेम होता है और मास नंबर जिसको हम लोग द्रव्यमान संख्या कहते हैं वो अलग-अलग होता है। तो अगर किसी परमाणु का या ऐसे परमाणु हैं जिनके एटॉमिक नंबर यानी परमाणु क्रमांक सेम है यानी समान है और मास नंबर यानी द्रव्यमान संख्याएं जो है उनकी भिन्न भिन्न हैं तो उन्हें समस्थानिक कहते हैं। तो हम लोग देखें हाइड्रोजन के समस्थानिक, तो हाइड्रोजन के तीन समस्थानिक निकले, प्रोटियम, ड्यूटेरियम और ट्राइटियम। इसी तरह से हम लोग कार्बन के समस्थानिक देखे, इसी तरह से हम लोग क्लोरीन के समस्थानिक देखे और यहाँ ऑक्सीजन के समस्थानिक हैं। तो ये रहा समस्थानिकों के बारे में। हाँ, तो अभी तो हम लोग समस्थानिक क्लियर कर चुके हैं कि समस्थानिक क्या होते हैं। समस्थानिकों के हमने कार्बन, हाइड्रोजन, ऑक्सीजन इन सब के समस्थानिकों के बारे में बताया और नेक्स्ट लेक्चर में हम लोग देखेंगे समभारिक या आइसोबार्स क्या होते हैं और उनका उदाहरण दे करके हम लोग समझेंगे। ओके।